ज्ञानेन योगेन च कर्मणा च भक्त्या च सर्वस्व समर्पणेन आराधिताभ्यां श्रुतिमार्गदक्षैः नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्यां, नमो नमः श्री गुरुपादुकाभ्याम। प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः स्वागत, अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आपके मध्य आज उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रमांतर्गत छब्बीसवां पाठ जो सरमापणि संवाद सूक्त है, उसके चतुर्थ भाग के अध्ययन के लिए उपस्थित हैं। इस पाठ में सरमापणि संवाद सूक्त से सूक्त के अवशेष भाग जो पाठ सार के नाम से हैं, उसका अध्ययन हम लोग करेंगे। वैदिक साहित्ये ऋग्वेदः चतुर्षु वेदेषु एव अत्यन्तं प्रसिद्धः। वैदिक साहित्य में ऋग्वेद जो है चारों ही वेदों में सबसे अधिक प्रसिद्ध है। विश्व साहित्य के प्रथम ग्रंथ के रूप में, संपूर्ण विश्व साहित्य में यह प्रथम ग्रंथ के रूप में उपाधि से अलंकृत है। उस ऋग्वेद के तत्र ऋग्वेदस्य दशम मंडलस्य अष्टाधिकैकशततमं सूक्तं सरमापणि संवाद सूक्तम। उस ऋग्वेद के दसवें मंडल से दसवें मंडलस्थ 108वां सूक्त सरमापणि संवाद सूक्त के नाम से है। यतो हि वैदिक मंत्राः क्लिष्टतया विद्यन्ते, अत्र सरमापण्योः मध्ये गौः विषये जातां कथां समाश्रित्य अत्यन्तं सरलतया संवादसूक्तमिदं निर्मितम् अस्ति। यतो हि वैदिक मंत्र अत्यंत क्लिष्ट भाषाओं में निबद्ध हैं, तथापि सरमापणि के मध्य जो गौ के विषय में कथा संपन्न हुई, उस कथा को ही आश्रय कर उस कथा के आधार पर ही अत्यंत सरल भाषा में यह सूक्त ऋग्वेद में वर्णित है। यह घटना निश्चित रूप से अत्यंत लोक प्रसिद्ध घटना है। पणिः कश्चित् क्रूरः राक्षसः विद्यते। पणिः देवतानां सर्वाः गाः चोरितवान्। सर्वे प्रायः गोः अन्वेषणाय तत्पराः भवन्ति। एकदा बृहस्पतिः इन्द्रस्य सभां प्रति समागत्य ज्ञापितवान् यत् पणिनामकः कश्चित् असुरः गाः चोरितवान् अस्ति। पुनश्च रसानामक नद्याः पार्श्वे विद्यमानस्य पर्वतस्य गुहायाम् अत्यन्तं गुप्ततया गाः स्थापितवान्। वृत्तान्तं ज्ञात्वा सरमा नामिकां काञ्चित् रमणीं दूतित्वेन पणेः सकाशं प्रेषितवान्। अत्यन्तं कष्टेन सरमा पणेः सकाशं गतवती। अर्थात पणि नाम का कोई क्रूर, अत्यंत क्रोधी, बदमाश, अनेक अवगुणों से युक्त कोई राक्षस था।
वह पणि देवताओं के सभी गौओं की चोरी कर लिया और सभी देवता लोग मिलकर के चोरी हुए गौओं की खोज में लग गए। एक समय बृहस्पति इंद्र की सभा में आए और उन्होंने पणि को बताया, उन्होंने इंद्र को बताया कि पणि नामक कोई असुर है, उसने ही गौओं की चोरी की है। और रसा नामक नदी के पास विद्यमान जो पर्वत है, उस पर्वत के गुफा में यह अत्यंत गुप्त रूप से गौएँ रखी गई हैं। शर्मा इस वृत्तांत को जान करके इंद्र ने शर्मा नामिका जो एक रमणीय दूती इंद्र की है, उस दूती को पणि के पास भेजा और अत्यंत कष्टपूर्वक वह शर्मा पणि के पास आई। ततः परम पणिरपि प्रश्नम् अकरोत् यत् किमर्थं स्वर्गलोकात् इयं सुंदरी अत्र आगतवती। पणि पुनः शर्मा जब पणि के पास आई तो पणि प्रश्न करता हुआ पूछता है शर्मा से कि आप स्वर्गलोक से यहाँ क्यों आई? हे सुंदरी, यहाँ स्वर्गलोक से आपके आगमन का क्या उद्देश्य है? तो शर्मा उत्तरवती यत् देवाः गोः विषये सर्वं वृत्तान्तं ज्ञातवन्तः। वह बताती है कि हे पणे, तुम्हारे द्वारा चोरी गई, की गई गौएँ के विषय में देवता लोग सब जान गए हैं, सभी वृत्तांत को देवताओं ने जाना है। अतः हे पणे, इतः गच्छतु, गाम च प्रत्यर्पयतु। कहती है, हे पणे, आप यहाँ से चले जाएँ और गौएँ हमको प्रत्यर्पित करें, वापस करें। पणि सगर्वेण कथयामास यत् मम रक्षणाय बहवः कर्मचारिणः नियुक्ताः सन्ति। पणि कहता है अहंकार के वशीभूत होकर के कि मेरे रक्षा के लिए बहुत सारे कर्मचारी मैं नियुक्त करके रखा हूँ, अनेक कर्मचारीगण मुझे रक्षा के लिए मेरे पास रहते हैं। अतएव गाः स्वीकर्तुं देवाः आगमिष्यन्ति चेत् तेषामेव पराजयो भवेत्। यदि देवता लोग गौओं को हमसे छीनने के लिए, हमसे पुनः लेने के लिए आएंगे भी तो उन्हीं का पराजय निश्चित रूप से हो जाएगा। यदि भवती इंद्रलोकात् परित्यक्तवती अस्ति तर्हि अस्माकं भगिनीत्वेन अत्रैव तिष्ठतु। यदि आप इंद्रलोक से परित्यक्ता हैं, इंद्रलोक से आपको निकाल दिया गया है, तो आप यहाँ हमारे मध्य ही, हमारे पास ही हमारी बहन के रूप में विराजमान रहें। एतत् सर्वम् आकर्ण्य सरमा उक्तवती यत् हे पणे, मम चिन्तां मा करोतु, स्वकीय जीवनस्य स्वरक्षणाय संरक्षणाय गाः प्रदाय इतः शीघ्रं गच्छतु। हे पणि, सरमा बोलती है सब कुछ सुन करके कि हे पणि, मेरी चिंता आप न करें, आप अपने जीवन की रक्षा के लिए गौओं को मुझे दे दें और यहाँ से चले जाएं। परंतु पणि ही गाः प्रत्यर्पयितुं नैव इष्टवान। वह पणि जो है गौओं को लौटाने की, गौओं को वापस करने की इच्छा नहीं रखा, उसने गौओं को नहीं लौटाया। ततः परम इंद्रेण साकम पणेः युद्धम संपन्नम। उसके पश्चात इंद्र के साथ एक विशाल युद्ध पणि और इंद्र के मध्य हुआ। उस युद्ध में पणि का पराजय हुआ, इंद्र के द्वारा पणि का वध किया गया और अनंतर सभी गौएँ, जिन गौओं को वह चोरी करके लाया था, वे सभी गौएँ इंद्र ने ले करके इंद्रलोक की ओर प्रस्थान किए।
इस संवाद के माध्यम से यह वृत्तांत अत्यंत सरल रूप से, अत्यंत भली प्रकार से आपके लिए प्रतिपादित किया गया। अतएव अयम संवादः सरमापणि संवाद सूक्तम इति नामना सुप्रसिद्धम। चूँकि संवाद के माध्यम से यह संपूर्ण वृत्तांत वर्णित है और वह संवाद सरमा और पणि के मध्य होता है, इसीलिए इस विषय से समलंकृत इस पाठ का, इस सूक्त का नाम ही सरमापणि संवाद सूक्त है। तो मूल कथा का तात्पर्य यह है कि पणि और सरमा के मध्य संवाद होता है। सरमा जो इंद्र के द्वारा प्रेषित दूती है, पणि के पास आके उसके गलतियों का आभास उसे कराते हुए सावधान करती है कि आप जो कर्म किए हैं, गौओं की चोरी रूपी कर्म, वे सभी इंद्रादि देवताओं के ज्ञान में है। वे लोग आपके इस कर्म को जान गए हैं, अतएव उन्होंने मुझे आपके पास भेजा है। आप मुझे गौओं को प्रत्यर्पित करें, मुझे दे दें। ऐसी निवेदन प्रार्थना पूर्वक वह करती है, किंतु वह दुष्ट राक्षस, वह पणि गौओं को लौटाने की इच्छा नहीं करता। उसे अपने वृथा अहंकार पर मान है, वह अहंकारी है। अतः अपने अहंकार से वह कहता है कि हमारे पास बहुत सारे कर्मचारी हैं, बहुत सारे अस्त्र शस्त्र हैं, हमारे सुरक्षा में दिन रात कर्मचारी लोग लगे रहते हैं, तो इंद्र इत्यादि सभी देवता भी यदि आएंगे मुझसे युद्ध करने तो वे पराजित होकर के ही यहाँ से जाएंगे। इसलिए मैं बिना जो है युद्ध के आपको गाँव गौओं को लौटाऊंगा नहीं। आपको गौएँ चाहिए तो मुझसे युद्ध कीजिए और मुझे पराजित करके ले जाइए। यह अहंकार युक्त वचन उसने सरमा को बताया। फिर सरमा ने इंद्र को संवाद दे करके इंद्र और पणि के मध्य युद्ध हुआ और उस युद्ध में पणि का सर्वनाश हुआ। इंद्र विजेता हुए और अपने गौओं को सम्यक रूप से लेके अपने लोक में प्रस्थान किए। इस कथा के माध्यम से इतना आपके संज्ञान के लिए प्रस्तुत है। अतएव इसका नाम, चूंकि यह संवाद और सरमा और पणि के मध्य हुआ, इसीलिए संवादगत मंत्रों का संकलन सरमा पणि संवाद सूक्त के नाम से किया गया है। इस पाठ में इतना ही। पुनः आपको बहुत बहुत धन्यवाद।